ओम शांति। आज 24 सितंबर 2022। आज के साकार मुरली से हमें गुण सीखने मिलता है निश्चय बुद्धि का। निश्चय बुद्धि अर्थात किसी भी बात को जानना, मानना, उसको स्वीकार करना और उसका स्वरूप बनना, इसी को कहते हैं निश्चय बुद्धि बनना। क्योंकि जब बुद्धि के अंदर क्लैरिटी आती है, उसे स्वीकार करती है और तभी उसका स्वरूप बनती है, उसको प्रैक्टिकल में कर पाती है और तभी उसका वो फ़ायदा भी ले सकती है। इसीलिए निश्चय बुद्धि विजयंती भी कहते हैं। जैसे हमें इस शरीर को धारण किया, हमें एक नाम मिला है, ये रोल का नाम जो भी हमें मिला उस नाम के प्रति हमें निश्चय है कि ये मेरा नाम है, हमने उसको स्वीकार किया हुआ है, हम जानते भी हैं, मानते भी हैं, स्वीकार भी किया है कि ये मेरा नाम है। कोई भी हमें बुलाता है तो हमारा ध्यान ऑटोमेटिकली चला जाता है, जो नाम पुकारा गया ये मेरा नाम है। नींद में भी कोई पुकारे वो नाम से तो हमारी आंखें खुल जाती हैं, क्योंकि हमें पक्का पता है कि ये मेरा नाम है। तो ये नाम केवल मुझे रोल प्ले करने के लिए मिला हुआ है, तब भी हम उसके साथ इतना अटैच्ड हैं। अब हमारा सत्य स्वरूप अगर हम उसको समझ लेते हैं, मान लेते हैं, स्वीकार कर लेते हैं, उसका स्वरूप बन जाते हैं, तो हम अपने हर कर्म में श्रेष्ठता ला सकते हैं। जानना भी है, मानना भी है, स्वीकार भी करना है और उसका स्वरूप भी बनना है। हम ये शरीर नहीं हैं, हम आत्मा हैं। Aaj ki Murli में बाबा ने विशेष रूप से मैं आत्मा हूँ ये निश्चय बुद्धि बनने के लिए कहा। हम शरीर नहीं, इस शरीर को चलाने वाली आत्मा है। ये केवल एक रोल है मेरा, इस रोल को प्ले करने वाली मैं सोल हूँ। इस रोल की स्टोरी है, इस रोल के डिफरेंट संबंध है, लेकिन ये रोल मैं नहीं हूँ, मैं इस रोल को प्ले करने वाली सोल हूँ। जब हम अपने को आत्मा निश्चय कर लेते हैं तो हम अपने आत्मिक गुणों को भी अच्छी तरह से पहचान कर उन्हें प्रयोग में ला सकते हैं। क्योंकि हर एक एक्टर भी जो होता है वो अपने किरदार के अंदर अपने गुण और शक्तियों को ही एक्सप्रेस करता है। इसी तरह से हमें भी ये रोल मिला है, हम आत्मा है ये निश्चय कर अपने सतो गुण को अपने रोल में एक्सप्रेस करना है। जब आत्मिक स्वरूप में स्थित होकर रोल प्ले करते हैं दूसरों को भी आत्मा समझते हैं तो एक्सेप्टेंस पावर हमारी बढ़ती है। हम एक दूसरे के लिए रिस्पेक्टफुल बनते हैं और हमारे रोल को हम बेस्ट प्ले कर पाते हैं। इसीलिए अपने इस सत्य स्वरूप में निश्चय बुद्धि होकर के अपने रोल को प्ले करें। आज के दिवस की यही शुभकामना। ओम शांति।